Hi Everyone, Welcome to Study Spring और मैं ज्यादा तर ऐसे मुद्दे पर वीडियो नहीं बनाना चाहता हूँ लेकिन कुछ ऐसी बाते हैं जो आपको जानना जरूरी है मेरी कहानी सुड़ू होती है 2019 के मार्ट से जब मैं एने केटमी पर पहाना स्टार्ट किया था और मैं लोगों को इतना पसंद आया कि वो बहुत जादा मुझे फॉलो किये लेकिन कुछ समय के बाद वहाँ के कुछ राजनीती और ऐसे प्रोपगेंड़ा जो स्टूडेंट के लिए हेलफुल नहीं थे इसके कारण मैंने अने केटमी को छोड़ दिया और तुरत मैंने अपना एक यूटूब चैनल स्टूडी स्प्रिंग बनाया और यहाँ पर मेरे सारे जो भी फॉलोवर्ट्स थे जो भी मुझे लाइक करते थे वो मुझसे आकर के यहाँ पर मेरे चैनल को सब्सक्राइब किये लेकिन अभी एक नया प्रोपगेंड़ा चल करते हैं तो मैं उन लोगों को यही एक सूचना देना चाहता हूं कि अभी जो हमारे वीडियो को देख रहे हैं अगर इनको हमारे वीडियो अच्छे लगे तो यह मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे और वैसे लोगों के ऊपर एक तमाचा भी मारेंगे जो ऐसी प्र और मैं एक टीचर हूँ जो फिरियो आफ कोस्ट सर्विस देता हूँ तो यह बात मैं आपको और बता देता हूँ कि मर्द और नदी कभी पीछे की तरफ नहीं बहागरते हैं वो सब दिन आगे ही चलते हैं तो आप ऐसे प्रोपगेंडा को फैलागे किसी टीचर के मोराल को डाउन नहीं कर सकते हैं या फिर उसके फॉलोर्स को या फिर उसके जो चाहने वाले हैं उसकी संख्या को आप कभी कम नहीं कर सकते हैं तो इस टाइप की बाते एक टीचर के लिए अच्छी नहीं है अगर आप एक टीचर है तो आप इस तरह के प्रोपगेंडा से बचे क्य क्योंकि जब मैं आपके पास data so करूंगा तो आपको देख के हराणी होगी कि मेरे वीडियो को 1000 लोग देखते हैं और subscribe के ओल 200 लोग करते हैं तो ये था क्योंकि एक subscriber count होने से subscriber बढ़ने से एक YouTuber का एक teacher का आपके comment से उसके जो motivation होता है वो बढ़ता है ठीक है उसको एक अलग सा motivation मिलता है एक teacher को तो आप ली चैनल को subscribe और share कीज़े क्योंकि ये चैनल को आपके support के जरुरत है मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में thank you and good